रोग हरै सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा। जय श्री राम, जय हनुमान। आप सभी जानते होंगे अपने आप में मंगलवार का दिन पावन और पवित्र है, उसमें पड़ने वाली चतुर्थी श्रेष्ठ है। आप सभी को जीवन में लगे कि बच्चे, बड़े, घर के कोई भी सदस्य नौकरी, विवाह और संतान संबंधी परेशानी से जूझ रहे हैं तो आप सभी को इस सरल से कार्य को जरूर से घर में कर लेना चाहिए। स्वास्तिक और चौमुखा दीपक का उपाय आपके भाग्य को बदल कर रख देगा। कैसे करना है, कब करना है, किस स्वरूप में करना है, पूरी तरह से आपको बताना समझाना चाहूँगी। इस चतुर्थी तिथि जो कि गणेश जी महाराज को समर्पित है और नवरात्रि के पावन दिन चल रहे हैं गुप्त नवरात्रि के, तो आपको ज़रूर से इस दिन को छोड़ना नहीं चाहिए। घर में व्यक्ति हमेशा खुशियों के भंडार के स्वरूप में कहीं ना कहीं आएंगे और किसी न किसी स्वरूप में इस चमत्कारी दिन में आप लाभ प्राप्त करेंगे। भले ही व्रत नहीं भी कर पाते हैं तो प्रयत्न करें जीवन को सार्थक बनाने का श्रेष्ठ उपाय आप कर पाएँ। तो ध्यान से सुनिए कैसे करना है। सबसे पहले तो सरल सा उपाय, आप एक सरल सा कार्य घर बैठे करें। आप यह उपाय दो तरह से कर सकते हैं। एक गुरुजी जिसमें गूगल और कपूर और जो है जो कंडा होता है उसका कहते हैं, परंतु एक दूसरे वीडियो में जो बहुत पुराना वीडियो है उसमें गुरुजी घर पर कहते हैं कि आप सभी के हनुमान जी महाराज की प्रतिमा हो तो उसको विराजमान कर लीजिएगा। अभी तक आपने हनुमान जी के जयकारे नहीं लगाए हैं तो ज़रूर से लगा दीजिएगा, आपका निश्चित ही कल्याण होगा। जय माता दी या Shree Shivay नमस्तुभ्यम भी लिख दीजिएगा। वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। जैसे कि हम बात कर रहे थे, आप सभी हनुमान जी की प्रतिमा फोटो विराजमान कर लीजिए। यह उपाय आप सुबह घर पर कर सकते हैं, शाम को कर सकते हैं और जो है हनुमान जी के मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं। आप सभी को हनुमान जी की मूर्ति प्रतिमा जैसी भी है उसे विराजमान कर लेना है। विराजमान करने के बाद आप सभी को चार मुखा चार बत्ती वाला दीपक लगा लेना है। जैसे कि मंगलवार का शुभ रंग लाल माना जाता है, चाहे तो लाल बाती का दीपक लगाएं, चाहे तो सामान्य लगाएं, इच्छा आपकी हो। उस दीपक के अंदर आप जो है घी भरें या तिल्ली का तेल या सरसों का, मेरे हनुमान जी को सब प्रिय होता है। तो आप सभी को जो है सरलतम तरीके से कोई भी किसी भी स्वरूप में दीपक उसमें जो है पूर्ण रूप से प्रज्वलित कर लेना है और लौंग का जोड़ा उस चौमुखे दीपक में आपको डाल लेना है। शाम को कर रहे हैं तो शुद्धता का भाव रखें, स्वयं के ऊपर जल का छींटन करें। उसके बाद जो है आप सभी हनुमान जी को प्रणाम करें। चतुर्थी का महादिन है, गणेश जी महाराज की भी सरल सी पूजा करें। उसके बाद जो है आप सभी को प्रणाम करने के बाद जो है आसन का चुनाव जरूर से कीजिएगा और हनुमान जी को कोई भी वस्तु का भोग लगाएं। घर पर गुड़ चना है या लड्डू है या केला है, जो भी है उसका आप सभी हनुमान जी को भोग लगाएं। उसके बाद जो है आप सभी विशेष तौर पर इस मंत्र का जाप करना शुरू करें। यह मंत्र आप 11 बार भी बोल सकते हैं, 21 बार भी बोल सकते हैं, 51 बार, 108 बार, जितनी इच्छा है उतनी बार आप बोलने का प्रयत्न करें। यह मंत्र मैं स्मरण करने जा रही हूँ और साथ ही स्क्रीन पर भी मैंने दिया है। मंत्र इस तरह से है: ओम नमो हनुमते रुद्र अवताराय सर्वशत्रु संहाराय सर्वरोग हराय सर्ववशी।
करणाय रामदूताय स्वाहा। इसमें स्पष्ट तौर पर लिखा हुआ है, कोई शत्रु बाधा, ऊपरी बाधा, कोई रोग, कोई कार्य में सफलता कहीं पर अटकी हुई है तो वह पूर्ण होती है और सब कार्य में सिद्धि होती है। तो प्रयत्न करें इस उपाय को सुबह या शाम जब भी हो घर बैठे आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। वीडियो उचित उपयोगी रहते हैं तो आपसे अनुरोध है प्रभु नाम मंत्रों का दान करते हुए जरूर से आप जयकारे लगाइएगा। कोई प्रश्न हो जो रह गए हो, आपको कोई चीज़ समझ में ना आई हो ना तो पूछ लीजिएगा, आपका अपना चैनल है, सभी सवालों के जवाब प्राप्त करें। हैं दूसरे सर्वश्रेष्ठ उपाय की तरफ। कहीं ना कहीं यह सर्वश्रेष्ठ दिन अपने आप में अद्भुत है। मंगलवार का दिन, उसमें पड़ने वाली चतुर्थी श्रेष्ठ है। आप सभी को जीवन में सब सुखों की प्राप्ति के लिए शिव मंदिर में जाकर एक श्रेष्ठ उपाय करना चाहिए। आप सभी को विशेष तौर पर एक जल का लोटा लेना है। मंगलवार का दिन है तो जल के लोटे के अंदर आप सभी लाल चंदन जरूर से डालिएगा। गुरुजी कहते हैं लाल चंदन का लेपन शिवपिंडी पर परम सुखों की प्राप्ति करता है और जल के लोटे में शूल टंकेश्वर महादेव का नाम लेकर उपाय करना है। किसका नाम लेना है? शूल टंकेश्वर महादेव का स्मरण करना है। जल के लोटे में थोड़ा सा लाल चंदन आप सभी डाल दीजिएगा। उसके बाद आप सभी को एक दुर्वा एक बेलपत्र लेनी है और एक दाना चावल का लेना है, ठीक है। एक दुर्वा एक बेलपत्र एक चावल का दाना आप सभी को शिव मंदिर लेके चले जाना है। पूर्व या उत्तर दिशा की ओर आपको बैठना है और उसके बाद आप सभी को जो आपके पास बेलपत्र है, शूल टंकेश्वर महादेव का स्मरण कर कर, ध्यान कर कर आप सभी को जो है सबसे पहले गणेश जी महाराज के स्थान पर जो आपने एक जो है चावल का दाना और एक दुर्वा ली है वह गणेश जी के स्थान पर समर्पित कर देना है चतुर्थी तिथि पर। दूसरा शूल टंकेश्वर महादेव का स्मरण कर कर आप सभी ने जो चंदन में लेपन की हुई बेलपत्र है वह शिव पिंडी पर आपको समर्पित कर देना है। और जो बेलपत्र की डंडी का मुख होगा वह आपकी तरफ होना चाहिए, इस बात का आप सभी ध्यान रखें। चतुर्थी तिथि का यह सर्वश्रेष्ठ उपाय है। एक चावल का दाना और एक जो एक चावल का दाना एक दुर्वा गणेश जी पर समर्पित करना है, मात्र एक बेलपत्र आपको शिवपिंडी पर समर्पित करना है। फिर जो दीपक प्रज्वलित कर रखा है उससे विधान से गणेश जी का जो है और महादेव का पूजन करें, अपनी झोली पसारें, हे गणपति गजानन महाराज मेरे कष्ट हरें और मेरे मनोरथ सिद्ध करें, आप रिद्धि सिद्धि के दाता हैं। यह प्रार्थना करने के बाद आप घर की ओर आ जाएं। महादेव निश्चित ही खुशियों से भोली झोली भरेंगे और गणेश जी महाराज अपरंपार खुशियां आपके जीवन में देंगे। तो हमने बात कर ली दो सरल से उपाय की। बढ़ते हैं स्वास्तिक के तीसरे उपाय की। आपके नौकरी, काम धंधा, ऑनलाइन ऑफलाइन काम कोई चलता ही नहीं है तो आप सभी को क्या करना है कि हनुमान जी महाराज के बाएं पैर का सिंदूर लाना है, ठीक है। बाएं पैर का सिंदूर, दाहिने पैर का नहीं लाना है, इस बात का ध्यान रखना है।
बाएं पैर का आपको सिंदूर लाना है और हनुमान जी के छोटे भाई गतिमान जी का नाम लेना है। चतुर्थी तिथि में यह उपाय तो सिद्ध हो जाएगा, अपने आप में अद्भुत हो जाएगा। तो आप सभी को वह स्वास्तिक जो हनुमान जी के मंदिर से आप लाए हैं, उनके उल्टे पैर का सिंदूर जहाँ पर आपका बच्चा बैठता है वहाँ पर एक स्वास्तिक जरूर से बना दीजिएगा। साथ ही गुरु जी कहते हैं अपने घर के दरवाजे पर और साथ ही दुकान के जो है दरवाजे पर, दुकान के गले में अगर आप सभी बना देते हैं ना, यह स्वास्तिक दिव्य है, पवित्र है, अमृत की बूंद है, क्योंकि यह हनुमान जी के चरणों में स्पर्श किया हुआ है। तो करके देखिएगा, खुशियों से झोली भाग्य उदित होगा, कष्ट पीड़ा संकट का नाश होगा और सब सुख आप प्राप्त कर लेंगे। तो आप एक सा एक बार यह दिव्य प्रयोग कर कर देखिएगा, फिर देखिए आपके जीवन में जो दुख तकलीफ चल रही है, जो पीड़ा चल रही है, जो कष्ट चल रहे हैं, उसका समाधान कैसे होता है। तो ज़रूर से यह श्रेष्ठ उपाय करिएगा, आपके भाग्य प्रबल होंगे, दुख दरिद्रता का नाश आपके होना ही है। तो करके देखिएगा, हनुमान जी के पावन पवित्र दिन है, साथ ही मंगलवार का दिन है, माता रानी का जो है सर्वश्रेष्ठ तिथि चल रही है, न गुप्त नवरात्रि है। माता रानी को लौंग का जोड़ा बताशे के साथ आप सभी समर्पित जरूर से कीजिएगा। माता रानी आपके एकमात्र दीपक उनके स्मरण दुर्गा चालीसा के पाठ से, माता रानी के नाम मंत्र जाप से, महादेव के नाम मंत्र जाप से, हनुमान चालीसा के पाठ से, मात्र सुंदर स्वरूप में समर्पण की भावना से भोग समर्पित करने से, दीपदान कर लेने से प्रसन्न होती है। महादेव के अर्ध स्वरूपा है माता रानी और निश्चित ही आपके खुशियों के भंडार माँ भरेंगी। तो कोशिश करें, प्रयत्न करें, जीवन में सब सुख प्राप्त करने के लिए आप इन श्रेष्ठ उपायों को करें। जीवन में सर्वश्रेष्ठ तिथियों में और महादेव और मेरी माता रानी के लिए निकाला गया समय ना कभी व्यर्थ नहीं होता, वह किसी न किसी स्वरूप में, सुंदर स्वरूप में आपको प्राप्त होता ही है। कैसा लगा वीडियो बताइएगा जरा। हर हर महादेव।